Hello friends, all in one education channel में मैं आपका वेलकम करती हूँ। आज मैं इस video में लेकर आई हूँ रस और उसका संपूर्ण वर्णन। रस जो है संपूर्ण वर्णन जो हम करने वाले हैं वो शायद पार्ट टू थ्री में भी आपको दिख सकता है। तो हम रस रस के जो अंग रहेंगे, उसके स्थायी भाव रहेंगे और स्थायी भाव की जो परिभाषा और उदाहरण है वो हम इसमें कवर करेंगे। इसमें नहीं होगा तो पार्ट टू पार्ट थ्री सब आएगा, लेकिन आपको रस का संपूर्ण वर्णन मैं जरूर दूंगी। चलिए शुरुआत करेंगे जो हमेशा होती है रस की परिभाषा। टेंथ बोर्ड में ये आता ही है क्वेश्चन की रस की परिभाषा लिखिए। चलिए देखते हैं क्या होने वाली है। काव्य में रस का अर्थ है आनंद की प्राप्ति। रस मतलब होता है आनंद, तो ये आ भी सकता है। रस का अर्थ क्या होता है? आनंद की प्राप्ति। कविता, कहानी, उपन्यास, नाटक आदि पढ़ने, सुनने या देखने से पाठक को एक प्रकार के विलक्षण आनंद की अनुभूति होती है, उसे रस कहते हैं। जहां आपको आनंद मिल रहा है, मजा आ रहा है, अच्छा लग रहा है सुनने में, देखने में, तो वहां आपको रस की प्राप्ति हो रही, तो वही रस होता है। हम रस के अंग देखेंगे एवं उनके नाम। रस के बेटा चार अंग होते हैं, स्थायी भाव, संचारी भाव, अनुभाव और विभाव। बच्चों आपको रस के अंग और प्रकार में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहती है, तो अब आप याद रखेंगे रस के चार अंग है, स्थायी भाव, संचारी भाव, अनुभाव और विभाव। ठीक है, ये रस के चार अंग होते हैं, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव, स्थायी भाव। ऐसे आप इन्हें इजीली याद रख सकते हैं। अब हम देखेंगे रस के प्रकार एवं स्थायी भाव। चलिए सेट हो गया, सही दिख रहा है। रस के प्रकार एवं स्थायी भाव। श्रृंगार रस, इसका क्या होता है? रति। स्थायी भाव है रति और प्रेम। मोस्टली रति जाना जाता है, आप रति और प्रेम दोनों लिख सकते हैं, लेकिन रति अगर लिखेंगे आप तो ज्यादा अच्छा है। इसको इजीली याद करिए। श्रृंगार मतलब प्रेम, रति, रौद्र रस, रौद्र से आता है क्रोध, हास्य बहुत इजी है हंसी, भयानक बहुत ही सरल है भय, वीर रस, वीर, वीर से उसको उत्साह मिल रहा है तो वीर उत्साह, अद्भुत का आश्चर्य, अद्भुत कुछ अलग है तो आश्चर्य, करुण, करुणा रस जो है करुण, करुणा शोक हो रहा है, विवत रस घृणा, शांत रस से निर्वेद या वैराग्य, वात्सल्य है स्नेह या वत्सल। मोस्टली सब ये लिखते हैं वत्सल। तो ये हो गए रस के प्रकार, ये हो गए रस के अंग और ये हो गई रस की परिभाषा। पार्ट टू आएगा जिसमें हम स्थायी भावों की परिभाषा देखेंगे कि कैसी परिभाषाएं होती है और उनके क्या उदाहरण होते हैं। पार्ट टू आप जरूर देखिए। Thank you for watching.